नमस्कार, मैं दॉक्टर पीती लक्षमन सेथ हॉस्पिटल और आईएफ सेंटर जहासी से आज मैं आपके बताऊंगे कि कितने अल्टरसाउंड्स इंपोर्टेंट होते हैं स्पेशली इन आईएफ प्रेगनेंसी तो सबसे पहले हमारा अगर बीटा एचीजी पॉजिटिव आ गया है तो बीटा एचीजी पॉजिटिव आने के 15 दिन बाद हम लोग एक स्कैन करते हैं विच इस आल्वेज आ ट्रांसवजाइनल स्कैन क्योंकि ट्रांसवजाइनल स्कैन हमेशा बेटर होता है इतने छोटे टाइम में हार्ट देखने के लिए कितने सैक आए वो देखने के लिए कोई आगे प्रॉब्लम होने के चांसस तो नहीं है यह एक ऐसा वाला स्कैन होता है जिसे थोड़ा सा आइडिया लगता है कि बच्चे को फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम कोई बीमारी कुछ ऐसा होने के चांसस तो नहीं है कभी-कभी अगर किसी पेशन को बलीडिंग हो रही है या कोई सीवेड पेन होता है चपकर आते हैं कोई धिक्कत होती है तो हमें बीच में भी स्कैन करने की जरुब्लम कोई प्रॉब्लम तो नहीं है हाट, आई, नोज, हाथ पैप, दिमाग, सब कुछ सही बन रहा है कि नहीं बन रहा है ये देखते हैं उसके बाद यूज्वरी अगर आपका डॉक्टर आपको प्रॉपरली स्कान कर रहा है तो एक लास्ट में कलर डॉक्टर कराने की जरुद पड़ती है हाँ, अगर बीच में कोई प्रॉब्लम हो रही है सपोर्स पेन हो रहा है, या लीकिंग हो रही है या बच्चे के मूवमेंट्स कम हो रहे है और बहुत सारे specific reasons होते है अगर उन में से कुछ हो रहा है ultrasound raise से कोई नुकसान नहीं होता तो जब भी आपका doctor कह रहा है कि ultrasound की जरुवत है तो जरूर करवा लीजे, that doesn't mean कि आप unnecessary कराएं, but yes, जो जरूरी है वो जरूर कराएं, thank you, namishka